हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आखिर इंतज़ार का समय ख़त्म हुआ और आज हम लेकर आए हैं आपके लिए मड एंड मिरर वर्क का आइए सीखिए मड वर्क अंतर्गत। और इसमें हम सीखेंगे जो कल हमने छोड़ा था ड्राइंग का काम 001 नंबर का फ्रेम, आज हम शुरू करेंगे। इसमें सीखेंगे मड वर्क में लाइन कैसे होती है, राउंड कैसे होता है, रिंग कैसे होती है। ड्राइंग तो हमने आगे किया हुआ है, ड्राइंग में आपको मैं बताने वाला नहीं हूँ, डायरेक्ट सीधा मड वर्क पर लेके जाने वाला हूँ। पहले हम करेंगे, तो स्वागत है आपका आइए सीखे मड वर्क अंतर्गत। टाइम वेस्ट ना करते हुए आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों मड वर्क में हमें पहले चाहिए कपड़ा, मिट्टी। हमें पहले चाहिए आगे जो हमने किया था वो वाला ड्राइंग, ये जो हमने पहले आगे किया था 001 नंबर का ड्राइंग। एक चाहिए कपड़ा, एक पानी का डिब्बा, साथ में चाहिए मिट्टी, मिट्टी के साथ चाहिए एक ढक्कन में फेविकोल, एक चाहिए कटर का टुकड़ा जो मैं बाद में दिखा दूंगा आपको काम करते समय। ये जो मडवर्क का हम काम कर रहे हैं पहले से ही स्टार्ट कर रहे हैं, पहले ही डिजाइन से। मेरे पास करीब 100 डिजाइन है, 100 वीडियोस है जो स्टेप बाय स्टेप आपको बताता जाऊंगा कि इसमें मडवर्क कैसे होता है, ये फ्रेम के अंदर हम लाइन कैसे करेंगे, रिंग कैसे बनाएंगे और पत्ती कैसे बनाएंगे वो बताएंगे, कंटिन्यू बनाएंगे कैसे होता है। देखिए आगे देखते रहिए, मैं बताता जाऊंगा कैसे कैसे क्या करना है। तो दोस्तों मडवर्क करने के लिए हमें पहले ये एक नंबर का डिजाइन लिया था, पहले हमने ड्राइंग कर लिया, आगे का वीडियो आपने नहीं देखा तो देख लीजिए। ये लाइन करने के लिए हमें चाहिए मिट्टी, और मिट्टी हमें लगानी है इसके ऊपर, जो गाड़ी लाइन हमने खींची थी उसके ऊपर हमें मिट्टी लगानी है। ये पत्तियाँ बनानी है, ये रिंग बनानी है। इसमें आपको लाइन बनाने के लिए चाहिए एक वुड का टुकड़ा, ऐसा वाला जो हमें रोटी बेलते हैं ना ऐसे, उसमें लाइन बेलनी है। आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने लाइन बनाने के लिए टुकड़ा ले लिया है प्लाई का। ये रही वो मिट्टी। मिट्टी को ऐसे रख के ऐसे बेलना है, जैसे रोटी बेलते हैं ना ऐसे ही बेलना है इसको। दोस्तों मिट्टी कैसे बनती है, उसको कैसे बनाते हैं, कैसे मिक्स करते हैं, उसका प्रोसेस का वीडियो मैं अलग से बना दूंगा, क्योंकि ये बहुत लंबा प्रोसेस है। को भी जानना अनिवार्य है कि मिट्टी कैसे बनती है। ऐसी वाली लाइन बेलनी है। हम बेलते हैं 8 mm का बोर्ड है, ये 8 mm का बोर्ड है, तो 8 mm के हिसाब से यहाँ पर 4 mm की मिट्टी लगेगी। आइए शुरू करते हैं। ऐसी वाली लाइन बनानी है, देख सकते हैं ये टूटेगी नहीं, बहुत हार्ड होती है। जैसे भी आप गोल करो, फोल्ड करो, कैसे भी करो। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फेविकोल लगाना है। पहले यहाँ पर पहली लाइन हमें करनी होगी, ये लाइन चारों तरफ घुमाएंगे, बाद में ये वाले घुमाएंगे, बाद में अंदर स्टेप बाय स्टेप मैं बताता जाऊंगा कैसे करनी है। तो ये रहा फेविकोल। आप चाहे तो ऐसे भी लगा सकते हैं और आप चाहे तो ऐसे करके भी लगा सकते हैं। ऐसे लाइन को दबाना है। तो ये लाइन दब गई। अब इसको ऐसे प्रेस करना है नीचे ताकि ये अच्छी तरह से बैठ जाए बोर्ड के साथ। लाइन हमें करनी है वी शेप में। ये वी शेप है। उसके बाद ये थोड़ा सा फेविकॉल लेके इसको फिनिशिंग करेंगे और ऊपर का जो कोना निकलता है उसको थोड़ा दबा देंगे ताकि इसके ऊपर हम वाइट आउटलाइन कर सके। दोस्तों, हम ट्रेडिशनल मड वर्क भी करते हैं। ये रेगुलर मड वर्क है जो बाज़ार में चलता है हर जगह पे। ट्रेडिशनल मड वर्क लोग कम पसंद करते हैं क्योंकि ये वो थोड़ा रफ हो जाता है, क्योंकि उसको जो पसंद करते हैं वो लोग भी अलग होते हैं। ये लाइन कर दिया हमने। अब ये वाले लाइन करेंगे। इसमें वी शेप बनाना है, ऐसा वाला। वी शेप बनाने से क्या होता है, लाइन यहाँ पर बैठ जाती है अच्छी तरीके से। और राउंड शेप में क्या होता है, ऐसे अगर लगा देंगे तो उसकी पकड़ कम रहेगी, सिर्फ फेविकॉल से चिपकी हुई रहेंगी। बाद में नीचे का कोना दिखेगा, वो नहीं दिखना चाहिए, इसलिए ऐसी वी शेप में होनी चाहिए, ऐसे और ऐसे, ताकि उसकी पकड़ बोर्ड पर बहुत हार्ड रहे। तभी तो मड वर्क आप जहाँ भी स्टोर देखते हैं वहाँ पर वो कहते हैं कि ये अनब्रेकेबल होता है, टूटता नहीं है। इसका रीज़न यही है कि ये वी शेप में बनी हुई है, वी शेप में ऐसे बैठ जाती है। हमारी जो उंगली होती है ऐसे ऐसे काम करते हैं ना, ऐसे ऐसे, तो ये वी शेप में रहती है ऐसे। आप शायद वीडियो में देख पाएँ, ये वी शेप होता है, ऐसा वाला, ये वी शेप होता है। वही हमें यहाँ पर करना है। दोस्तों, मड वर्क में वी शेप बहुत महत्व रखता है, क्योंकि वी शेप से जैसे ये वी होता है, ऐसा शेप होने से लाइन में पकड़ बढ़ती है। अब लाइन आप ऐसे बिठाओ या इतनी ऊपर करो तो उससे क्या होता है कि वी शेप बनाने से बोर्ड के ऊपर उसकी सरफेस ज़्यादा रहती है। सरफेस ज़्यादा रहने से मड वर्क की जो मिट्टी होती है वो MDF board पर अच्छी तरह से चिपक जाती है। हमें यही करना है, ऐसे ही करना है, क्योंकि ऐसे करने से, क्योंकि वी शेप बनाने से मिट्टी अच्छे से चिपक जाती है और बहुत हार्ड होती है और मजबूत होती है। हमारा बोर्ड के ऊपर उसका पकड़ इतना मजबूत हो जाता है कि अगर बोर्ड गिर जाता है तो भी वो बोर्ड से अलग नहीं होती, और बोर्ड वाटरप्रूफ हो तो भी वो चिपकी रहती है। फेविकॉल तो उसके साथ के लिए हमें कुछ ज़्यादा कहने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही है। दोस्तों, मैं मडवर्क के अंदर 25 साल से काम कर रहा हूँ और मडवर्क के रिलेटेड जितनी भी वीडियो आएंगी उसमें आपको मैं दिखाता जाऊंगा कि मडवर्क कैसे होता है, इसमें क्या क्या वर्क होता है, जो भी वर्क रहेगा इसके अंदर क्या क्या मटेरियल रहता है, वो कहाँ पर मिलता है, उसकी भी वीडियो मैं आगे आपको देता रहूँगा। जहाँ भी अगर मैं बाहर कोई शॉप का विजिट करता हूँ तो वहाँ पर भी आपको बता दूँगा कि ये मिरर यहाँ पर मिलते हैं और ऐसे प्राइस में मिलते हैं, मिरर मिलते हैं। मिट्टी कहाँ से मिलती है, सबसे बड़ा अहम प्रश्न है, मिट्टी कहाँ से मिलती है। पहली बात तो ये है कि अगर आप नए हैं, आपको पता है कि मिट्टी कैसे बनाते हैं तो आपके लिए तो कोई इश्यू नहीं है, पर जो नए वीवर है उनके लिए इश्यू है कि मिट्टी कहाँ से मिलेगी। आपको बहुत हार्ड वर्क नहीं करना है। एक कलर का शॉप होता है हर सिटी में, हर एक सिटी में एक कलर का शॉप होता है। वहाँ पर आपको चौक पाउडर इजीली मिल जाएगा। चौक पाउडर में आपको लकड़ी का बुरादा मिलाना है और कुछ नहीं मिलाना है। 100% चौक पाउडर हो तो उसमें 25% लकड़ी का बुरादा मिलाना है और आपको वर्क करना है और फेविकॉल के साथ, ठीक है। तो आप इतना करने से मड वर्क कर सकते हैं। और मिट्टी की हम जो यूज़ कर रहे हैं वो मिट्टी होती है तालाब की मिट्टी, और तालाब की मिट्टी आपको मिलती है तालाब पर। तो उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि अभी तो मैं आपको लेने के लेके जा नहीं सकता कि तालाब कहाँ पर है, वहाँ से मिट्टी कैसे निकालते हैं, उसको कैसे छानते हैं। बहुत हार्डवर्क होता है ये, और ये हार्डवर्क के अंदर बहुत सारा लंबा प्रोसेस होने की वजह से वीडियो भी लंबी हो जाती है। उसके लिए मैं सेपरेट अलग वीडियो आपको बना दूंगा। देखते रहिए कि ये कब आएगा वीडियो, मैं बता नहीं सकता, क्योंकि जब भी मैं वहाँ जाऊँगा तब आपको ज़रूर लेके चलूँगा कि मिट्टी कहाँ मिलती है और कैसे बनाते हैं, ठीक है। तब तक के लिए आप किसी भी पेंट की शॉप हो वहाँ पर आप चौक पाउडर बोलोगे तो आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों, अभी हम एक लाइन कर चुके हैं। एक लाइन करने के बाद अब दूसरी लाइन बेल कर उसको आगे की दूसरी लाइन करते हैं। स्टेप बाय स्टेप करेंगे, आपको सब दिखाएंगे और कैसे करना है कैसे नहीं वो भी आपको पता चलता रहेगा। देखते रहिए कंटिन्यू। तो ऐसे मिट्टी लेनी है, मिट्टी लेकर आपको ऐसे ऐसे बेलना है। एक लकड़ी के पट्टे को ऐसे पकड़ के रख के ऐसे बेलना है। अगर ये ज़्यादा लग रही है तो आपको ऐसे टुकड़ा अलग कर देना है और फिर से आप तब तक बेलिए जब तक आपको केस कितनी पतली चाहिए उसके हिसाब से बेलिए, क्योंकि बड़ा काम होता है कि उसमें थोड़ी तगड़ी चाहिए, छोटा काम होता है तो इसमें पतली चाहिए, सब में अलग अलग चाहिए। मैं लाइन की थिकनेस बता रहा हूँ कि ये इतनी रहनी चाहिए। ये 4 mm की है, अंदाजी लेके चलो तो ये 4 mm की है। तो ये बन गई। अब चिपकाएंगे हम बोर्ड में। ये रहा हमारा बोर्ड। तो ये लाइन हम कर चुके हैं। अभी ये दूसरी वाली लाइन ऐसे चिपकाएंगे। ऐसे चिपकाने के बाद यहाँ से यहाँ तक काट देंगे, दूसरा टुकड़ा रख लेंगे, आगे के लिए काम आएगा। ऐसे टुकड़े फेंक मत दीजिए, ये कंटिन्यू काम आते हैं। जब तक गीला रहेगा तब तक उसको संभाल के रखना चाहिए। और ये जो मिट्टी है इसको इस तरह दबाएंगे वी शेप में। लाइन के ऊपर बने रहना है, लाइन से आगे पीछे नहीं होना है। अगर आगे पीछे हो गए तो लाइन हो जाएगी टेढ़ी मेढ़ी। तो ये टुकड़ा थोड़ा ज़्यादा हो गया था, मैंने काट दिया। और इसको वी शेप में ऐसे फेविकॉल लेके ऐसे घिसेंगे और ये हो गया रेडी। तो ये हो गई हमारी एक लाइन। तो एक लाइन हमारी रेडी हो गई, सामने वाली रेडी हो गई। यहाँ से यहाँ हम नहीं जॉइंट करेंगे, ये थोड़ा सूखने देंगे, थोड़ी हार्ड हो जाएगी, उसके बाद यहाँ पर जोड़ेंगे। तब तक के लिए ये वाली लाइन करेंगे और ये वाली लाइन करेंगे। ये जो बोर्ड है इसके साइज़ का ये लाइन है, 10 इंच का लाइन है। यहाँ से यहाँ तक 10 इंच है, तो ये लाइन भी 10 इंच की हम बना रहे हैं। तो ये करीब 10 इंच से ज़्यादा हो गई। एकदम सरफेस एक जैसे रखनी चाहिए, यहाँ तगड़ी हो, यहाँ पतली हो, यहाँ तगड़ी हो, यहाँ पतली हो, ऐसे नहीं करना है, बाद में दिक्कत होगी। तो ये रही हमारी लाइन और ये रहा फेविकॉल। ऐसे दबा देनी है, पहले ये दबा देनी है, बाद में लाइन के ऊपर ही चलना है, ये वाली लाइन के ऊपर ही चलना है।
तो ये लाइन हो गई हमारी। बाद में अगर इस तरफ या इस तरफ खिसक जाती है तो एडजस्ट कर लीजिए, थोड़ा थोड़ा ऐसे दबा के एडजस्ट कीजिए, ऐसे सारी लाइन दबा दीजिए। तो ये हो गया। बाद में ये वाला फेविकॉल है उसको हटा दीजिए, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, यहाँ पर अच्छा नहीं दिखेगा। फेविकॉल ऐसे ही चिपका हुआ रहेगा तो अच्छा नहीं दिखेगा। ये ज़्यादा फेविकॉल है उसको हटा दीजिए यहाँ से। हटाते समय ये ध्यान रखिए लाइन टूट ना जाए, क्योंकि अभी ये गीली है, जब तक सूखेगी नहीं तब तक ये टूट सकती है और तितर बितर हो सकती है। बाद में जोड़ने से, इसको जोड़ने से अच्छा नहीं दिखता है, जॉइंट अच्छा होना चाहिए, क्योंकि बाद में जोड़ने से वहाँ पर क्रैक पड़ जाती है।